हे गाइस, आज का वीडियो होने वाला है कि हम Fly Stitch कैसे कर सकते हैं। इस video में हम तीन स्टिचेस कवर करेंगे, fly stitch, attached fly stitch and closed fly stitch. इन तीनों स्टिचेस को आज की video में हम कवर करेंगे। फ्रेंड्स, अगर आपका कोई भी सजेशन है इस video को लेकर प्लीज कमेंट करें। अगर आप चाहते हैं मैं किसी स्पेसिफिक टॉपिक पर video लेकर आऊं, प्लीज गाइस वो टॉपिक कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। Let's get started. Friends, सबसे पहले हम सीखेंगे कि हम Fly Stitch कैसे कर सकते हैं। Fly Stitch करने के लिए मैंने सिक्स स्ट्रैंड्स थ्रेड निडल में ले लिया है। फ्रेंड्स, इस तरह से हम निडल को यहाँ से ऊपर लेकर आएंगे, दूसरे पॉइंट से नीचे लेकर जाएंगे और इन दोनों के सेंटर के पॉइंट से हम बाहर निकालेंगे निडल को इस तरह से, और हम एक स्ट्रेट स्टिच ले लेंगे। इस तरह से हमारा Fly Stitch हो चुका है। मैं आपको एक दो बार और करके दिखाती हूँ ये स्टिच। हम निडल को यहाँ से लेकर आएंगे, यहाँ से नीचे लेकर जाएंगे, इन दोनों के सेंटर के पॉइंट से बाहर निकालेंगे निडल को। इस तरह का वी बन जाएगा। अब हम निडल को नीचे ले जाएंगे। ये जो नीचे स्ट्रेट स्टिच ले रहे हैं इसे हम छोटा भी ले सकते हैं, बड़ा भी ले सकते हैं, आपके डिजाइन के अकॉर्डिंग आप इसे कहाँ यूज कर रहे हैं। फ्रेंड्स, इस तरह से हमारा Fly Stitch कंप्लीट हो चुका है। फ्रेंड्स, अब हम सीखेंगे Attached Fly Stitch. इसके लिए मैंने एक पैटर्न बना लिया है। Attached Fly Stitch करने के लिए मैंने सेम जैसे मैंने इसमें सिक्स स्ट्रैंड्स लिया था, सिक्स स्ट्रैंड्स थ्रेड ले लिया है। इसे स्टार्ट करने के लिए फ्रेंड्स सबसे पहला स्टिच हम स्ट्रेट स्टिच लेंगे। अब हम सारे फ्लाई स्टिचेस लेंगे। निडल निकालने के लिए हम पहले वाले स्टिच, देखिए निडल निकालने के लिए हम इस स्ट्रेट स्टिच के होल का ही यूज करेंगे। यहां से हम निडल निकालेंगे। इसके बाद फिर से हम स्ट्रेट स्टिच लेंगे। अब हम Fly Stitch करेंगे।
फ्रेंड्स, इस तरह से हम अटैच Fly Stitch करते हैं। इसमें सारे फ्लाई स्टिचेस एक दूसरे के साथ अटैच हैं, लाइन में हमने किए हैं। इस तरह से फ्रेंड्स एक को हमने एंड कर दिया है। अब नेक्स्ट को स्टार्ट करने के लिए फिर से हम शुरू से स्टार्ट करेंगे, ऊपर से स्ट्रेट स्टिच लेंगे, फिर हम Fly Stitch लेंगे, फिर एक स्ट्रेट स्टिच लेंगे जो हम Fly Stitch के बाद लेते हैं। फ्रेंड्स, ये हमारा attached fly stitch कंप्लीट हो चुका है। फ्रेंड्स, अब हम सीखेंगे closed fly stitch. Close fly stitch करने के लिए मैंने इस तरह का एक लीफ ड्रॉ कर लिया है। इसके लिए मैंने सिक्स स्ट्रैंड्स थ्रेड निडल में लिया है। स्टार्ट करने का तरीका सेम रहेगा attached fly stitch की तरह। पहले हम एक स्ट्रेट स्टिच ले लेंगे, इसके बाद हम Fly Stitch लेने शुरू करेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स हम बिल्कुल इसी पॉइंट पर स्ट्रेट स्टिच ले लेंगे। अब हम दूसरा Fly Stitch करेंगे बिल्कुल पास में। अब हमने इसे बहुत क्लोज क्लोज में फ्लाई स्टिचेस किए हैं, इसीलिए हम इसे closed fly stitch बोलते हैं। सेम वे कंटिन्यू करेंगे पूरी लीफ को फिल करने के लिए।
फ्रेंड्स, इसका लास्ट स्टिच लेते हुए अब जब हमें इस Fly Stitch का स्ट्रेट स्टिच लेना है तो हम एक बड़ा स्ट्रेट स्टिच लेंगे लीफ को कंप्लीट करने के लिए। इस तरह से फ्रेंड्स हमारा closed fly stitch भी कंप्लीट हो चुका है। फ्रेंड्स, इस video में हमने तीन स्टिचेस कवर किए। Fly Stitch, Fly Stitch का यूज आप कर सकते हैं फिलिंग के लिए, बॉर्डर्स बनाने के लिए। इसके अलावा अगर आपके मोटिव में छोटे-छोटे बर्ड्स आपको दिखाने हैं, आप उन बर्ड्स के लिए भी इस स्टिच का यूज कर सकते हैं। फ्रेंड्स, इसके बाद हमने देखा attach fly stitch. Attach fly stitch का यूज आप कर सकते हैं अगर आपको किसी लीफ की ओपन फिलिंग करनी हो, किसी लीफ को अगर इस तरह से आपने फिल करना हो आप वहां यूज कर सकते हैं। कहीं आपने प्लांट्स दिखाने हो वहां आप इसे यूज कर सकते हैं। कहीं भी आपको अपने किसी फ्लावर मोटिव के साथ में ग्रीनरी शो करनी हो आप वहां पर भी इस स्टिच का यूज कर सकते हैं। और इस स्टिच का यूज आप बॉर्डर बनाने में भी कर सकते हैं। लास्ट आया फ्रेंड्स हमारा closed fly stitch. Closed fly stitch में हमने Fly Stitch को बहुत पास पास में लिया, इसे हम लीफ की फिलिंग के लिए यूज कर सकते हैं।
फ्रेंड्स, अगर आपको ये video पसंद आया हो प्लीज़ video को लाइक करें, अपने फ्रेंड्स, फैमिली, रिलेटिव के साथ शेयर करें। अगर आप चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लें एंड बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें ताकि आपको मेरे आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन टाइम पर मिलती रहे। Thank you for watching.